योंत प्रविश्यम ममवाच मिमां प्रसुप्ताम संजीव यतक्खिलशक्ति धरा सुधामना अन्यांस चहस्त चरनस्रवनक्वगादिन प्राणा नमो भगवते पुरुसायत उध्यम नमस्कार मैं डॉक्टर ननन कुमारतिवारी वास्तु शास्त्र से सम्मंधित विश्यो को लेकर पुना आप सभी जोतिश शास्त्र के अध्यताओं और दर्शकों के वेच पुना समपस्थित हुआ हूँ मित्रो वास्तु शब्द उचारण करते ही प्राय हमन में एक ऐसी आकरती बनती है कि इसका सम्मंध कहिन कहीं ग्रिह निर्मान से अथ्वा ग्रिह से है सामान्य रूप में हम देखते हैं कि जहां कहीं ग्रिह निर्मान का कारिय चल रहा हो अथ्वा ग्रिह निर्मान हो तो पुना हमें वास्तु का याद आता है हम वास्तु के चर्चा करने लगते हैं कि वास्तु के हिसाब से ये मकान सही है अथ्वा नहीं वास्तु के हिसाब से इस मकान को मकान के रूप क्या होना चाहिए या मकान का रूप के अंतरगत मकान में किस दिसा में कौन से चीज बनाना चाहिए. चाहे वो देवाले निर्मान हो, अथवा पाक शाला हो, जहां पे आपका ये कीचन होता है रासोई घर, वो कहां हो, हमें शैन कक्ष कहां बनाना चाहिए. आधित्यादी इस तरह की विशय मन में स्वतही उत्पन होने लगता है तो मित्रो पुरो में हमने वास्तु सास्त्र से सम्बंधित परिभाशा, परिचय और उसके प्रवर्तक और आचायों के बारे में चर्चा की थी अब मैं आप लोगों को वास्टु शास्तर का आधार यो उसके स्वरूप के बारे में बतलाने जा रहा हूँ तो भारतिये वास्टु शास्तर का आधार क्या है? मित्रो हम सब जानते हैं कि मानो जीवन में उनके तीन मुल्भूत आवशकताए होती है वो पहला है भोजन, दूसरा है वश्टर, तिसरा आवास तो निश्चित रूप से वास्टु शास्तर का संबंध कहिन कहीं आवास से ही है और हम जानते हैं कि जगत के समस्ट प्राणी को रहने के लिए उन्हें ग्री की आवशकता होती है आवास की आवशकता होती है वहाँ वास्तू की चर्चा होने लगती है वास्तू शास्त्र का आधार मनुष्य की मानसिक दिश्टी से सुख प्रदान करना है मनुष्य को मानसिक दिष्टी से सुख प्रदान करना है या केवल मनुष्य के शारिरिक सुख का ही नहीं अपितु मानसिक सुख का भेविचार करता है भारती वास्तु सास्त्र केवल ऐसे भौन की कलपना नहीं करता जिसमें रहकर मानों को केवल भौतिक सुख ही मिले, अपितु ऐसे भौन की कल्पना करता है, जिससे मनुष्व प्रसन्न चित हो, उसका जीवन सम्रिद्ध हो, और भौन में रहने वाले सभी लोगों में पार्षपरिक सौहार्द और सामंजस्य की भावना हो, और यही वास्त सास्त्र का मूल उदेश से भी है, कदाचित इन ही उदेशि को देखरके रिष्यों ने, आचारियों ने वास्तु सास्त्र का निर्मान किया होगा, इसी क्रम में हम वास्तु सास्त्र के बारे में जानने से पहले ठोड़ी उसके चर्चा और करते हैं, प्राया यह देखा जाता है कि मनुष्च जब प्रिथी पर जीवन यापन करता है तो कहीं ने कहीं प्रकृति के साथ उसका संबंध यदि संतुलित न हो तो उसके जीवन में कई तरह की विपत्तियों का आना लाजमी हो जाता है यदि उनके घर के उनके जहां वो वास करता है उसके एर्दगिर्द यदि प्रदूशन हो अध्वा प्रतिकूल इस्थिती हो तो उससे बातावरण पर प्रभाव परता है और उस बातावरण का प्रभाव मनुष्ट के उसके जीवन पर भी पड़ता है इतिहास साक्षी है जब-जब मनुस्त्य ने किसी भी चीज का अतिक्रमन किया है तो उसे सदयो प्रतिकूल परिस्थितियों का सामना करना पड़ा है वास्तो से संदर्भित एक विशय मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं कि समरांगन सुत्रधार के सहदेवा अधिकार में वर्नित कथा है जिसमें आधुनिक विकास सिद्धांत के प्रतिकूल यह कहा गया है कि प्राचिन काल में मानो और देवता एक साथ रहते थे मानो और देवता जहां एक साथ सुक पुरुवक निर्वास करे उसका नाम वास्तु है यह भी एक परिभासा वास्तु की दी जाती है तो समरांगन सुत्रधार की यह कता कहती है कि देवता और मनुष वो एक साथे जिवन यापन करते थे देवता के तरह मनुष्य में भी उसी तरह से अतुलित सक्ती और समस्त भौतिक सुक्सुभधा और उनके अंदर सात्पिक भावनाएं आदि इत्यादे विद्यमान थी परन्तु कालांतर में मनुष्य देवता की अवग्या करने लगा वह देवता से अपने आपको स्रिष्ट समझने का प्रयास करने लगा और परिणाम सुरूप ऐसा हुआ की मानो और देवता दोनों में विच्छेद हुआ और दोनों फिर अलग-अलग हो गया देवता देवलोक में और मनुष्य भूलोक में स्थापित होने लगा और इस तरह से मनुष्य जो है वो भूलोक में फिर निवास करने लगे तो यह कथा यह बताती है कि मनुष्य को कभी भी अतिक्रम नहीं करना चाहिए किसी भी चीज का अब जब हम वास्तु की बात करते हैं तो वास्तु का संबंध निश्चित रूप से जोतिश शास्त्र से है और जोतिश हम जानते हैं कि वेद चक्छो के दम स्मृतम जोतिसम अर्थात वेद का चक्छो रूपी अंग है जोतिश वेद के मुख्य तया छे अंग हैं जिन्हें वेदांग अत्वा शास्त्र कहा जाता है वह शे अंग हैं शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, चंद और जोतिश तो जोतिश वेद का चक्छो रूपी अंग है उसके प्रमुखतया तीन असकंद है जिसमें पहला असकंद है सिद्धांत या गणित दूसरा है होरा या फलित तीसरा सम्हिता जोतिश तो सम्हिता जोतिश के अंतरगत वास्तु सास्त्र का हम अध्यान करते हैं वास्तु सास्त्र में ही फिर शिल्पकला, चित्रकला, वास्तु कला, आदिकावे ज्यान हम करते हैं यद्धे पी जोतिश सास्त्र बहुत असकंद हात्मक है परंतु मुख्य तया इसके तीन असकंद हैं जो हमने पुरूव में आपको बताया तो वास्तु पुरुष की अब हम बात करते हैं पहले काल पुरुष की बात की थी अब वास्तु पुरुष की बात करते हैं शरीर के विभिन अंगों में राशी की ग्रहों की नक्षत्रों की परिकल्पना की गई है आचारियों के द्वारा जैसा कि हमने पुरु में ही बताया था कि आचारवराहमेर ने अपने ग्रंथ लगुजातक में यह लिखा है अर्थात मेशादी क्रमादयह राश्यह मेशादितह मीन परियंतम अर्थात मेश राशी से लेके मीन राशी परियंत परतेक राशियों का उस वास्त पुरुष के शरीर में अलग-अलग स्थापना की गई है जैसे मेश राशी मस्तक वह वास्त पुरुष के मस्तक पे है जिसको इंगलिस में एरिस कहते हैं और विरिश राशी जिसको इंगलिस में टॉरस कहते हैं उसका मुख से संबंद है वास्त पुरुष के उसका मुख से संबंद है शिर्ष मुख बाहू, बाहू कहते हैं भूजा को जिसका संबंध मिथुन राशी से है जिसको अंग्रेजी में जिमनी कहते है और चौती राशी करक राशी है जिसको अंग्रेजी में कैंसर कहते है और उसका संबन्ध हरदय से है, वास्तु पुरुस के हरदय से उसका संबन्ध है उसी करम में आगे सिंग हराशी है, सिंग हराशी जिसको इंगलिस में लियो कहते हैं और उसका संबन्ध उदर से है, वास्तु पुरुस के उदर में वहराशी स्थापित है या ऐसे परिकल्पना किया गया है उसी करम में कन्या राशे, तुला राशे, व्रिष्चिक राशे, धनू राशे, मकर और कुम्ब, तथामीन राशियों का भी उसी तरह वास्तु पुरुष के सरीर में परिकल्पना की गई है कदाचित कित्सा जोतिस में हम देए देखते हैं कि काल पुरुष अथवा वास्तु पुरुष के सरीर के अंगों में जिस तरह राशियों की परिकल्पना की गई है तदनूसार ही वो अब्यक्ति को प्रभावित भी करता है यथा वास्तु पुरुष के शरीर में जिस अंग में जो राशी है तो तत्सम्मंधी फल जो है उस ब्यक्ति के उपर उस शरीर के पर्टिकुलर उस हिस्से पर पड़ेगा इस प्रकार से वास्तु पुरुष का स्वरूप है और भवन में वास्तु का स्वरूप कैसा होता है तो इसकी चर्चाब हम करते हैं प्रतेक भवन में वास्तु पुरुष औंधे मुह लेटा हुआ है औंधे मुह मतलब नीचे की और लेटा हुआ है ऐसा माना जाता है और उस वास्तु पुरुष पर देवों का निवास है अर्थात देवताओं का निवास है इस प्रकार से प्रतेक भूखंड पर देवों का वास होने के कारण वह भूखंड भवन मातर न रहकर देवाले हो जाता है और उस देवाले में निवास करने वाले मन इस विधी का उल्लेक वास्तुपद विन्यास के नाम से वास्तुपद विन्यास के विविध गरंथों में प्राप्थ होता है। वास्तुपुरुष का जो स्थापना हम उस वास्तुपुरुष को वहां पर स्थापित किया जाता है। वास्तुपुरुष की चर्चा के दोरान हम आपको यह भी बताते हैं कि इशान कोण में वास्तुपुरुष का सिर्थ, नरित्य कोण में पैर, आगने और वायब्य कोण में वास्तुपुरुष के हाथ प्रतिश्थित हैं। भूखंड पर ओधे मुह ब्याप्त इस वास्तुपुरुष के शरीर के विविध अंगों पर विविध देव की अस्थापना की कल्पना की गई है। अगनी देव वास्तुपुरुष के शीर भाग पे, वरुण देवता मुख पर, अधिती नेत्रों में, जयनताधी वास्तुपुरुष के कर्ण में, अर्थात कानों में, सुरी चंदर वास्तुपुरुष के दक्षण और वाम भुजा पर, आप वत्स महेंद्र और चरक, इन तीनों देवताओं के प्रतिष्ठा वास्तु पुरूस के वक्षस्तल पर अरियमा और प्रित्यु धर के प्रतिष्ठा दक्षण और वाम अस्तन पर की जाती है। वास्तु पुरूस के उदर पर मित्र और विवस्वान लिंग पर जय और इंड्र दक्षण उरू पर यम तथा वाम उरू पर वरून के स्थापना मानी जाती है। जो महत्व वास्तु स्पत्ति का है पौरानिक साहित में वही महत्व वास्तु पुरूस को प्राप्त है। आप वास्तु पुरूस के शरीर में जिस तरह से भी हमने विविद्योत्ताओं की प्रतिष्ठा के बारे में बताया आप इस छाय चित्र के माध्धम से भी देख करके समझ सकते हैं। तो मित्रो अभी आपने वास्तु पुरूस के आधार और उसके स्वरूप को यहां जाना। अब हम वास्तु पुरूस से वास्तु सास्त्र से जुड़े अन ज्यान को ले करके आपके सामने पुना उपस्तित होंगे और तब तक के लिए धन्यवाद।